सब्सक्राइब कीजिए Health Touch चैनल को और बेल आइकन को दबाइए आयुर्वेदिक औषधियाँ और जड़ी बूटियों के बारे में सभी जानकारी पाने के लिए। इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक और शेयर।
नमस्कार दोस्तों, Health Touch में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आप इस वीडियो में देख रहे हैं, आज की औषधि है महाविषगर्भ तेल और ये बैद्यनाथ कंपनी का आता है और इसकी जो पैकिंग है वो 50 एम एल में है। इस औषधि का बहुत अच्छा रिजल्ट है। आज मैं आपको बताने वाला हूँ इनके गुणों के बारे में, किस रोगों में इसका प्रयोग किया जाता है, कौन-कौन सी औषधि इसमें मिलाई गई है और क्या इसका प्राइस है और ये किस स्टोर से, मतलब किस कहाँ कहाँ से आप इसको ले सकते हैं। वैसे तो इसको बताने की आवश्यकता नहीं है, पंसारी की दुकान से या आसानी से मिल जाएगा, आयुर्वेदिक स्टोर से भी ये मिल जाता है। अगर आपको नहीं मिलता तो आप हमसे संपर्क करके भी मंगा सकते हैं। इसका नाम महाविषगर्भ तेल है। आज मैं आपको इसके बारे में पूर्ण जानकारी देने वाला हूँ। तो सबसे पहले हम बात करते हैं इसके गुणों के बारे में। तो सबसे पहले हम बताते हैं इसके गुणों की। तो इसके गुणों की बात करें तो ये जो जोड़ों के सूजन होती है उसमें बहुत अच्छा लाभ करता है। इसको हल्के हाथों से जो है धूप में बैठकर इसकी मालिश करने से जोड़ों के जो भी सूजन है उसमें आराम होता है और ये जोड़ों के दर्द में इस विशेषकर प्रयोग किया जाता है। इसके अलावा ये सिर दर्द और सर जो शरीर में एक हड़ फूटनी सी हो ही रह बनी रहती है, या आपने जैसा कुछ ज़्यादा कदम चल दिए या आप दौड़ कर रहे हैं तब उसके कारण मांसपेशियों में, पिंडलियों में दर्द रहता है, उस अवस्था में इसका प्रयोग किया जाता है और ये बहुत अच्छा रिजल्ट भी देती है। इसका रेट सतासी रुपये है और ये पचास एम एल की पैकिंग है। इस औषधि को आप दिन में दो बार प्रयोग कर सकते हैं और इसकी मालिश करनी होती है। इसके साथ साथ ये पुराने वात रोगों में बहुत अच्छा काम करती है। वात से संबंधित सभी रोगों का यह नाश करती है। इसके मालिश से जो है मांसपेशियां मजबूत होती है और वायु संबंधित सभी दर्द शरीर में चाहे कहीं भी हो तो उसको ये ठीक करती है। और इस जो ये महाविषगर्भ तेल है इसको अगर मालिश करते हैं तो इसके से इसकी मालिश से जो है शरीर की थकान भी दूर की जा सकती है। इसका इस्तेमाल जैसा कि मैंने बताया, अगर शरीर में कहीं भी वात रोग के कारण किसी भी जगह दर्द है तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसके साथ साथ ये शरीर में ऐंठन या जैसे हड़फूटनी या पूरे शरीर में दर्द बना रहना, इस तरीके की को अगर कोई शिकायत है तो उसमें ये बहुत अच्छा काम करती है। तो इसके बात करते हैं इसमें औषधि कौन-कौन सी मिलाई गई हैं, किन औषधियों से इसका निर्माण हुआ है। तो इसमें मूर्छित तेल इसमें इस्तेमाल किया गया है, अशुद्ध जो है सिंगरिक इसमें मिलाया गया है जिसे सिंगरफ के नाम से भी जानते हैं। ये एक प्रकार का विष होता है।
और इसमें अशुद्ध कुचला इसमें इस्तेमाल किया गया है, ये भी एक किस्म का जहर होता है। और इसमें अरमुख इसमें मिलाया गया है। और जो इसमें एरंड मूल, जिस एरंड की जड़ भी जिसे हम कहते हैं, धतूरे का पंचांग इसमें प्रयोग किया गया है। इन सभी का औषधि का जो है हम कलक बनाकर इसका प्रयोग किया जाता है। और इसमें जो है आ, सभी इनका जो औषधि है इनका कलक बनाकर इसको मूर्छित तेल में पकाना होता है और इसको तेल पाक विधि से ही तैयार किया गया है। तेल पाक विधि से इसको तैयार करके इसको सुरक्षित किसी भी बॉटल में रख सकते हैं। इसको वैसे घर पर बनाने की आवश्यकता नहीं पड़ती क्योंकि ये बाज़ार से बहुत आसानी से उपलब्ध हो जाता है। जैसा कि मैंने इसमें बताया भी है, इसकी एम आर पी सतासी रुपये है और एक समय के अनुसार कमती बत्ती हो सकता है। तो इस वीडियो से संबंधित अगर आप कोई भी प्रश्न है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। और अगर आपको औषधि किसी भी प्रकार की औषधि मंगानी है तो भी आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर कर दीजिए।
तो आज की इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद है आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर आपको जानकारी पसंद आई है तो लाइक ज़रूर करें और इस जानकारी को शेयर भी करें ताकि और भी इस जानकारी का लाभ उठा सके। अगर आपका कोई सवाल या सुझाव है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, या अगर आपको किसी भी औषधि की या जड़ी बूटी की आवश्यकता है और आपको नहीं मिल रही है तो आप हमसे संपर्क करके मंगा भी सकते हैं। आपको यह जानकारी कैसी लगी ये भी हमें नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं। और इस चैनल पर अगर आप नए हैं और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम भविष्य में भी ऐसी और भी अच्छी अच्छी जानकारी लेकर आते रहते हैं। तो मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए हंसते रहिए और हंसाते रहिए और अपनी सेहत का ख्याल रखिए। धन्यवाद।